अस्टर योगी, पहला अस्टरालजर कंसल्डेशन सिर्फ और सिर्फ एक रुपे में अब ही डाउनलोड करें नमस्कार, साल के पहले महीने की शुरुवात हम सभी लोग नए साल का स्वागत कर रहे हैं साल 2023 निश्चित रूप से पॉजिटिविटी लाने वाला है आपके आसपास का माहूल आपके वैक्तितों को निर्धारित करने वाला है इसलिए अपने आसपास के माहूल को बहतर तरीके से विवस्तित करना चाहिए ग्रोहों की चाल सभी राश्यों के लिए भागेशाली रहने वाली है इसके साथ ही आपके प्रयास भी वेरत नहीं जाएंगे वे आपके विकास में मदद करने वाले हैं इस दोरान अपने लक्ष को हासिल करने से कोई नहीं रोक सकता अपनी पहचान हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करें नए साल के इस महीने में हर उस वेक्ति के लिए बेहतर कल की उमीद है जो सफलता और खुशी चाहता है और इस प्रयास को पाने के लिए प्रयासरत है यह साल आपके लिए अच्छे परिणाम लेकर आएगा जो कड़ी मेंद करते हैं उनके परती और भी चीज़े पॉजिटिव होंगी और जीवन में बड़ी चीज़े हासिल करने के परती इमानदार भी होंगे धनुराशी धनुराशी वालों के लिए मैना बहुत महत्यपूर रहेगा यह सबसे अच्छा होगा यदि आप अपने जीवन के कुछ महत्यपूर बदलाव करें ताकि लंबे समय तक सफलता प्राप्ट कर सकें आपके परिवार और काम के परती कमिटमेंट को समझने की आवशक्ता है आप अपरी प्रोफेशनल लाइफ और परसनल लाइफ को बहतर तरीके से बैलेंस कर सकते हैं मास के उतकर्ष्ट समय में सूर्य मकर राशी में प्रवेश करेंगे यह गोचर आपके जीवन में उत्सव और सो भाग्य का रास्ता खोलेगा अपने कठिनाईयों को दूर करने के लिए कड़ी मेहनत जो आपने की है इस समय पर उसके परिणाम आपको मिलेंगे परतेक कारिये में सकारात्मत प्रकिरिया होगी इसलिए जीवन के परती आशावादी बने रहें 17 जनवरी 2023 को शनी कुम राशी में प्रवेश कर रहे हैं यह समय परिवार के विस्तार के बारे में सोचने के लिए अच्छा होगा आपको पार्टनर के साथ अपने रिष्टे सुधारने चाहिए अपनी भावनाओं को साजा करना चाहिए इस महीने काम से जुड़ी कुछ यातराय होने की संभावना बन रही है यह आपको ठका सकता है परन्तु एक संतुष्टी का एसास भी देगा 22 जनवरी 2023 को शुकर कुम राशी में जब परवेश करेंगे आपके परिवार के सदश्चों के साथ मतवेद आपको चिंतित कर सकते हैं हाला कि आपको यह समझना चाहिए कि है जीवन का केवल एक चरण है जिसके साथ आप अपने धहर्ये के साथ गुजरें और अपने प्रयासों की विर्धी और अत्म संतुस्टी के लिए नईने तरीके खोजें इस महीने कई सर्प्राइज आपकी परतिक्षा कर रहे हैं ये उन सभी अजनवी वैक्तियों कसे आएंगे जो शायद आपको जीवन में कभी प्रटेक्ष रूप से ना मिले हो जो भी उत्तिक्रिष्ट कारिय कर रहे हैं उसको जारी रखें अपनी शर्तों पर अपने जीवन को बहतर बनाने का प्रयास करें खुद इस बात पर गर्व मैसूस करेंगे और कोई पच्चतावा नहीं होगा लोग हमेशा डीमोटिवेट करने की कोशिश करते हैं लेकिन आप उनमें भी खुशी ढूंड सकते हैं यह राशीफल, चंद्रमा, ग्रहे और नक्षत्र की गणना पर आधारित है आप अपनी कुंडली का एनलिसिस कराना चाते हैं विवा, पंचान, शुबमूरत, राशीफल, आधिसे संबंदित या वैक्टिकत परामर्ष लेना चाते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नमबर पर संपर्क कर सकते हैं या डाउनलोड करें एस्टरयोगी एप गूगल प्ले स्टोर से या आई ओस्टोर से और पाएं अपने हर सवाल का उत्तर इडिया के बेस्ट जोतिस आचारियों द्वारा आप अपने सुझाव और फीडबैक भी कमेंट्स बॉक्स में साजा कर सकते हैं एस्टरयोगी पहना एस्टरोजर कंसल्टेशन सेर्फ और सेर्फ एक रुपे में अभी डाउनलोड करें